हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विस के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। फिर से कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं UTTARAKHAND SPECIAL के, और इससे क्या होगा कि आपकी प्रैक्टिस लगातार जारी रहेगी और आप ऐसी चीज़ के टच में रहेंगे जो कभी-कभी डायरेक्टली एग्जाम में रिपीट होते हुए मिल जाएगी आपको। ठीक, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। इससे पहले हमने इस वाले सीरीज में 100 क्वेश्चन कर लिए हैं, तो सीधे उतरते हैं एक सौ इक्यावनवें क्वेश्चन में। आज हम लोग सिर्फ 35 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ठीक, तो पहला क्वेश्चन है आज का, होली हिमालय एक किताब है जिसके लेखक पूछे गए हैं, क्वेश्चन रिपीट होने की संभावना रहती है, ओकले। वैसे कई सारी बुक्स आपको मिलेंगी UTTARAKHAND में जो UTTARAKHAND से ही रिलेटेड हैं और उनके अलग-अलग लेखक हैं। Match the following, match the following में भी ये क्वेश्चंस कभी-कभी आ जाते हैं, ठीक है, सुमेलित करने में। तो इसका आंसर क्या है? सरमन ओकले। लीसा प्राप्त होता है, देखिए UTTARAKHAND में एक पेड़ है जिसका नाम है पाइन, यानी कि चीड़, उससे लीसा प्राप्त किया जाता है और उस लीसे का यूज जो है वो पेंट इंडस्ट्री में होता है। किसमें होता है? पेंट इंडस्ट्री में। काफी ज्वलनशील पदार्थ है और आजकल जो आग लग रही है UTTARAKHAND के पहाड़ों में वो सर्वाधिक लग रही होगी। इसके जो पत्ते होते हैं ना, पत्ते पत्ते, वो काफी फ्लेमेबल होते हैं और तेजी से आग पकड़ लेते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है, कौन से व्यक्ति वैज्ञानिक हैं? UTTARAKHAND में कुछ वैज्ञानिक भी हुए हैं, ठीक है, तो इसमें दो नाम आते हैं, श्री कृष्ण जोशी और डॉक्टर दीवान सिंह भाकुनी। श्री कृष्ण जोशी और दीवान सिंह भाकुनी दोनों ही क्या हैं? वैज्ञानिक थे। ठीक, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 154, UTTARAKHAND सरकार का सचिवालय कहाँ है? सचिवालय जाहिर सी बात है कहाँ होगा? देहरादून में ही होगा। ठीक है, आसान सवाल है। UTTARAKHAND में कितने नगर निगम हैं? ये क्वेश्चन अच्छा है। ठीक, क्वेश्चन एग्जाम में ये भी आ सकता है कि किस नगर निगम की स्थापना किस वर्ष हुई, मैच द फॉलोइंग करने में आ सकता है। तो कुल नगर निगमों की संख्या जो है वो है 9, और इनमें सबसे बड़ा नगर निगम कौन सा है? देहरादून। और उसके अंतर्गत कितने यार्ड्स आते हैं, सॉरी कितने वार्ड्स आते हैं? 100, लगभग 100 वार्ड्स हैं देहरादून के नगर निगम में। और इस तरीके से देहरादून का नगर निगम सबसे बड़ा नगर निगम है। ठीक है, सबसे लेटेस्ट जो 2021 में बनाया गया था उसका नाम है श्रीनगर। ओके, तो इस तरीके से टोटल नगर निगम कितना है, यानी कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कितने है UTTARAKHAND में? 9 है। याद रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है, रिपीट होता है। ठीक, पंचेश्वर बांध का निर्माण किन नदियों के संगम पर हुआ है? ठीक है, ये भी एक आसान सवाल है।
लेकिन इंपॉर्टेंट है। सरयू और काली नदी पे बना है पंचेश्वर बाँध, याद रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट है। कौन यमुना बेसिन में मत्स्य खेत से संबंधित है? एक मेला लगता है इसमें मछली पकड़ी जाती है और उसका संबंध किस चीज से है? मौणा मेला से। काफी इंपॉर्टेंट, रिपीट होता है। गौरा पंत का संबंध आप जानते ही किससे है? साहित्य से, जानी मानी साहित्यकार। मधुमिता बिष्ट का संबंध किस खेल से है? मधुमिता बिष्ट का संबंध है बैडमिंटन से, ठीक है। इस समय तो काफी एज हो चुकी है, फिफ्टी नाइन ईयर्स की है मधुमिता बिष्ट, और उनको कुछ अवार्ड्स भी मिले हैं, ठीक है, मधुमिता बिष्ट। अगला सवाल, टाइगर फॉल कहाँ स्थित है? कई सारे जलप्रपात भी हैं उत्तराखंड में, जैसे कि कैम्पटी फॉल हमने कल डिस्कस किया था टिहरी जब हम पढ़ रहे थे डिस्ट्रिक्ट में। इसका आंसर है चकराता। कहाँ मौजूद है ये? चकराता में। Tiger fall lies in Chakrata. National academy of public administration, जानी मानी एडमिनिस्ट्रेटिव जगह है ये, लबासना कहते हैं। हर युवा का सपना होता है यहाँ पर पहुँचना, लेकिन उसके लिए यूपीएससी का आईएएस एग्जाम क्लियर करना होता है, जो कि जाहिर सी बात है इतना आसान काम नहीं है। आंसर इसका है मसूरी, ठीक है। National academy of public administration lies in Mussoorie. राजकीय वेधशाला उन्नीस सौ चौवन में कहाँ स्थित है? आपको याद होगा कि जब हमने नैनीताल डिस्ट्रिक्ट की शुरुआत की थी, है ना, सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट सीरीज में हमने नैनीताल को ही उठाया था, तो उसमें हमने डिस्कस किया था नैनीताल के एरीज के बारे में, है ना। तो दरअसल ये उसी की बात हो रही है, एरीज, जिसमें टेलीस्कोप भी लगा हुआ है एक, ठीक है, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया था। मैंने ये सारी बातें आपको बताई थी, हो सके तो वो लेक्चर आप लोग देखिए, तब आपको और क्लियर होगा कि ये चीज़ क्या है। उत्तराखंड में एक आईआईएम भी है जो हमने उधम सिंह नगर वाले डिस्ट्रिक्ट को पढ़ते समय डिस्कस किया था, और वो कहाँ है? काशीपुर में। इसका कैंपस ही मैंने आपको तस्वीरों के जरिए दिखाया था, काफी शानदार। राजकीय डिजाइन केंद्र कहाँ है? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। आमतौर पर जो हमारे संगठन है, जो संस्थान है उत्तराखंड में, वो या तो अधिकतर वो कहाँ देखने को मिलता है आपको? देहरादून में, ठीक है। काशीपुर में भी एक संस्थान है जिसका महत्व है, जिसका नाम है राजकीय डिजाइन केंद्र, और ये कहाँ पर है? काशीपुर में है। काफी इंपॉर्टेंट, याद रखेंगे। राज्य के किस जिले में हाइड्रो पावर, ये हाइड्रो पावर है, सॉरी, हाइड्रो पावर इंस्टीट्यूट की स्थापना की गई है? सबसे बड़ा डैम टिहरी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? टिहरी। फुटबॉल एकेडमी कहाँ स्थापित की जा रही है? पुराना क्वेश्चन है, ये इसका आंसर क्या है? देहरादून। इंपॉर्टेंट।
और उत्तराखंड का जो राजकीय खेल है वो फुटबॉल है, याद रखेंगे। ठीक है, उत्तराखंड का राजकीय खेल क्या याद रखेंगे आप लोग? फुटबॉल। इसी प्रकार हमने अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट को डिस्कस करते समय जागेश्वर मंदिर समूह की भी के भी डिस्कशन किया था और हमने ये पाया था कि उत्तराखंड का सबसे बड़ा जो मंदिर समूह है वो कौन सा है? जागेश्वर, जो कि कहाँ है? अल्मोड़ा में है। ठीक है, अल्मोड़ा के पास, अल्मोड़ा से 35 किलोमीटर दूरी पे समझ लीजिए शहर से। टरार संस्थान कहाँ पर है? नैनीताल में। विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान स्थापित है अल्मोड़ा में, ये आपको याद रहेगा, पहले भी पूछा जा चुका है कई बार। राजकीय पुलिस प्रशिक्षण अकादमी की स्थापना कहाँ की गई है? जिस तरीके से पीसीएस का एग्जाम पास करके कुछ लोग पुलिस में भी जाते हैं ना, प्रोविंशियल पुलिस सर्विस है ना, जैसे आईपीएस की ट्रेनिंग कहाँ पर होती है? हैदराबाद में होती है। पीसीएस की ट्रेनिंग कहाँ पर होती है? नैनीताल में होती है, आपको याद होगा। इसी तरीके से पुलिस की जो ट्रेनिंग होती है वो कहाँ पर होती है? नरेंद्र नगर में होती है। अच्छा सवाल है, याद रखेंगे। ठीक, Narendra Nagar is the right answer. रक्षा मंत्रालय द्वारा रक्षा कृषि शोध संस्थान की स्थापना निम्न में से कहाँ की गई है? ये क्वेश्चन मैं चाहूँगा कि आप लोग इसका आंसर दें। आप लोग प्लीज कमेंट करके आंसर दिया करिए, ठीक है, ताकि मुझे पता चल सके कि आप लोग भी मुझे फॉलो कर रहे हैं। तो 171 क्वेश्चन जो है ये आपके लिए। औषधि एवं सुगंधित पौध संस्थान की स्थापना कहाँ करी गई है? यानी कि हर्बल और एरोमेटिक जो प्लांट इंस्टीट्यूट है वो कहाँ पर स्थापित किया गया है? इसका जवाब है पंतनगर। ठीक है, पंतनगर नैनीताल जिले के पास साउथ में पंतनगर। ठीक, अच्छा अगला देख लेते हैं। राजीव गांधी साहसिक खेल अकादमी की स्थापना निम्न में से कहाँ की गई है? इसका जवाब है टिहरी में की गई है। कहाँ करी गई है? टिहरी में। तो ये भी अच्छा सवाल है, आ सकता है। ठीक, आप लोग अपने फीडबैक्स कमेंट्स जरूर भेजा करिए। अगला सवाल, उत्तराखंड अक्षय ऊर्जा, ये बात हो रही है ureda की बात हो रही है, यानी कि रीन्यूएबल एनर्जी की बात हो रही है। इसका मुख्यालय पूछा गया है, ये है अल्मोड़ा में है। ठीक है, सर्वे ऑफ इंडिया सबसे पुरानी संस्थाओं में से एक इंडिया की, ठीक है, आंसर इसका है देहरादून, और ये राष्ट्रीय महत्व की है। इसको सिर्फ उत्तराखंड के ही उसमें ना देखा जाए, it is of national importance. Kanvashram किस जिले में है? आप जानते ही कण्वाश्रम किस लिए जाना जाता है, पौड़ी में है। और कण्वाश्रम भरत का नाम सुना होगा आपने, जिनके नाम पर भारत नाम पड़ा है ना, शकुंतला, दुष्यंत, ये सारी बातें कण्वाश्रम आश्रम से जिले से संबंधित है, पौड़ी जिले से। जागर पद्धति काफी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, कहाँ से संबंधित है? मध्य प्रदेश से हो ही नहीं सकता, राजस्थान से भी नहीं है, यहाँ से भी नहीं है, ये सीधे सीधे कहाँ से? हमारे उत्तराखंड से है। अच्छा सवाल है, लेकिन काफी इजी, उत्तराखंड के लोग तो इसको सही कर ही लेंगे, बाहर के जो राज्य के जो लोग एग्जाम दे रहे, दे रहे हैं उत्तराखंड का, उनके लिए थोड़ा सा याद रखना टफ रहता है।
रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज में, कॉलेज ने 2001 में दर्जा प्राप्त किया। हाँ देखिए, कई सारे ऐसे प्रीमियर इंस्टीट्यूट हैं पूरे इंडिया में जिनको आईआईटी का दर्जा समय के साथ दिया गया है ना। ऐसे ही एक कॉलेज हुआ करता था रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज, जो कि एशिया का सबसे पहला इंजीनियरिंग कॉलेज माना जाता है, uttarakhandgk के रुड़की में था और इसको आईआईटी का दर्जा दिया गया है 2001 में। एक क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि सातवें आईआईटी के रूप में रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज को दर्जा कब प्रदान किया गया, तो उस केस में आंसर क्या हो जाएगा 2001। फिलहाल किस नंबर का था? सातवें आईआईटी, ठीक है, सेवंथ आईआईटी के रूप में रुड़की कॉलेज इंजीनियरिंग कॉलेज को आईआईटी का दर्जा दिया गया था। उच्च शिक्षा निदेशालय यानी कि हायर एजुकेशन डायरेक्टोरेट कहाँ पर है? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, नैनीताल, देहरादून, नरेंद्रनगर और इनमें से कोई नहीं। अगर इसका सधा हुआ आंसर चाहिए तब तो इसका आंसर है हल्द्वानी, लेकिन हल्द्वानी क्योंकि नैनीताल जिले में है इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? नैनीताल में। एक जगह हल्द्वानी में जिसका नाम है गौला पार, यानी कि गौला नाम की एक नदी है, उसको पार करके जब आप जाएँगे ईस्ट की तरफ, वहां पर यह निदेशालय अवस्थित है। इंपॉर्टेंट, ठीक, हल्द्वानी में स्थित है ये। अगला, राज्य विधि विश्वविद्यालय, ठीक है, इसका आंसर है भवाली। एग्जाम में क्वेश्चन आया है, याद रखेंगे। भवाली एक फल मंडी है, काफी अच्छे पहाड़ी फल मिलते हैं यहाँ पर, और एक प्रकार का ट्राई जंक्शन है, एक रोड चली जाती है नैनीताल की तरफ, एक चली जाती है अल्मोड़ा की तरफ, एक चली जाती है हल्द्वानी की तरफ, और हल्द्वानी की रोड में आगे जब बढ़ेंगे भवाली से तो आप, अ, मुक्तेश्वर के लिए भी निकल सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से इसका थोड़ा महत्व है। और इसी से कुछ ही दूरी पर मौजूद है क्या? कैंची धाम, जिसके बारे में हमने चर्चा की थी जब हमने नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के बारे में डिस्कशन किया था, तब याद होगा आपको। राज्य में कुल, कुल कितने राष्ट्रीय राजमार्ग हैं? इस ऑप्शन के हिसाब से तो 14 हैं, लेकिन मैं फिर भी चाहूंगा कि आप लोग एक बार स्टडी करें अपने स्तर से कि uttarakhand में हाईवेज कौन-कौन से हैं, उनका नंबरिंग क्या-क्या करी गई है, है ना, पिछले कुछ सालों में। बद्रीनाथ मंदिर स्थित है राष्ट्रीय राजमार्ग, किस राजमार्ग पर स्थित है? सॉरी राजमार्ग, इसका आंसर है 58। अच्छा सवाल है। इसी प्रकार से केदारनाथ का भी कुछ होगा संबंध कि किस हाईवेज में है वो, याद रखेंगे। राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है, हाँ देखिए 72 ए, 72, 74, 73, तो इसका आंसर है ए, ठीक है। ये सिर्फ 7.45 किलोमीटर लंबा है। कितना है? 7.45 किलोमीटर्स ओनली, इसलिए इस हिसाब से सबसे छोटा हो गया। भोजपत्र वृक्ष यानी कि बर्च कहाँ मिलता है?
हायर एल्टीट्यूड ऑफ हिमालयाज, तो इसका आंसर क्या होगा? हिमालय। अगला देखते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन। Uttarakhand में कांचुला खर्क क्या है? राष्ट्रीय उद्यान, पहाड़ी, कोई पहाड़ी, कस्तूरी मृग प्रजनन केंद्र। तो इसका आंसर है कस्तूरी मृग प्रजनन केंद्र। ये थोड़ा सा कट रहा है आपके उसमें, तो थोड़ा सा मैं आपके लिए वो कर देता हूँ। ये देखिए, ये कस्तूरी मृग प्रजनन केंद्र है। Okay, this is the right answer. तो ये थे कुछ 35 क्वेश्चंस, प्लीज इसको देख लीजिएगा। हमारे हर लेक्चर में से अगर एक से एक या दो क्वेश्चन अगर रिपीट हो जाते हैं तो ये भी एक सफलता मानी जाएगी, ठीक है। और अपने स्तर से भी चीज़ों को आप करते रहिए, निश्चित ही सफलता मिलनी है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कल, और पढ़ाई करते रहिए और लेक्चर्स को ध्यान से सुनिए और दोनों को एसोसिएट करने की कोशिश कीजिए। Thank you.